हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं ig pets channel और मैं आज आपको बताऊंगा how to check male and female in cat. जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास persian cat है या फिर कोई भी कैट हो तो उसमें किस तरीके से आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं अपने मेल और फीमेल को, आप किस तरीके से पहचान सकते हैं अपने मेल और फीमेल को, किस तरीके से आप देख सकते हैं कि मेल कौन सा है और फीमेल कौन सा है। अगर आपकी कैट एक दिन की हो या फिर एक साल की हो, आप बड़ी आसानी के साथ पहचान सकते हो मेल है या फीमेल है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। और अभी तक आपने हमारे ig pets channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे जो लाल बटन आ रहा है उसको क्लिक मार के सब्सक्राइब जो है ज़रूर कर दीजिए। तो ये किटन का, ये किटन जो है मेल है या फीमेल है, आप जो है इस वीडियो को पूरा देखने के बाद पता लगा सकते हो। अगर आपको पूरा वीडियो देखने के बाद पता लग चुका है तो ये आप जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो कि ये मेल है या फीमेल है। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं सबको बोल देता हूँ, यानी कि सबको बोल देता हूँ कि इस वीडियो में, इस चैनल में एक गिव अवे कॉन्टेस्ट जो है चल रहा है। अगर आपको नहीं पता तो आई बटन में लिंक है, उसमें जो है आप जाकर गिव अवे कर सकते हैं, यानी कि गिव अवे में पार्टिसिपेट कर सकते हो। तो इसके अलावा आपको जो है बता दूंगा मैं मेल और फीमेल को किस तरीके से चेक करना है। तो आपको सिंपल यहाँ पे देखना है, यहाँ देखिए टू नंबर और वन नंबर, यानी कि मैं आपको पूरा आसानी के साथ बता रहा हूँ। यहाँ देखिए तो आपको कोई गैप नहीं मिलेगा टू नंबर और वन नंबर में, यानी कि एक नंबर और दो नंबर के बीच में जो है आपको कोई भी गैप नहीं मिल रहा, आधा इंच का गैप मिल रहा है तो समझ लीजिए वो फीमेल है। देखिए इसमें तो है थोड़ा गैप नहीं है, यानी कि आधा इंच अगर गैप है, आधा इंच के अंदर अगर गैप है तो समझ लीजिए ये फीमेल है। फीमेल का जो है आधा इंच से ज़्यादा गैप नहीं रहता। अगर आधा बड़ी फीमेल है तो भी आधा इंच ही रहता है। तो आधा इंच अगर गैप है तो समझ लीजिए फीमेल है, और आधा इंच के नीचे भी है तो फीमेल ही है। आधा इंच के अगर ऊपर है, यानी कि एक इंच तक चला जाता है तो वो जो है मेल होता है। तो यहाँ पे देखिए इसका जो है मैं देख लेता हूँ ये क्या है, ये भी फीमेल ही है। ये देखिए इसका भी जो है आधा इंच थोड़ा सा गैप है, यानी कि ये छोटी है इसलिए थोड़ा सा गैप है, इसलिए ये फीमेल है। मेल का जो है मतलब बता देता हूँ कि किस तरीके से होता है। यहाँ देखिए, यहाँ पे देखिए आधा इंच भी गैप नहीं है इसका, तो ये फीमेल है। यहाँ पे इसको ले लेता हूँ, यहाँ पे देखिए ये जो है मेल है, यहाँ पे आधा इंच से ज़्यादा गैप है इसका। यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो है इसका होल है, तो इसको जो है आप मेल कह सकते हैं क्योंकि ये मेल है। यहाँ पे इसका जो गैप है वो एक इंच से ज़्यादा है, तो इसलिए ये मेल है। और इसका गैप जो है आधा इंच से भी कम है तो इसको फीमेल कहते हैं। आधा इंच भी होता है, आधा इंच के नीचे ही होता है या फिर आधा इंच होता है, तो इसको फीमेल कहते हैं, यानी कि फीमेल होती है ये। और जो है उसका एक इंच से ज़्यादा हो तो उसको मेल कहा जाता है। यहाँ पे देखिए इसका एक इंच से ज़्यादा है, ये मेल है। और इसका जो है यहाँ पे राउंड होता है, तो इसलिए जो है ये मेल होता है, यानी कि यहाँ पे एक इंच से ज़्यादा होता है और जो है यहाँ पे राउंड होता है तो ये मेल होता है। तो आप जो है इस वीडियो में कमेंट कर दीजिए कि ये मेल है या फीमेल है बोल के। यहाँ पे देखिए इस तरीके से ये दिख रहा है, तो आप जो है इसको कमेंट करिए ये मेल है या फीमेल है बोल के। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और देखते रहिए ig pets channel.